नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है एक और नई वीडियो के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपकी जो दरोगा की वैकेंसी है, यानी कि यूपी कांस्टेबल दरोगा की वैकेंसी है, वो आने वाली है। तीन हज़ार पद प्लस हैं उसमें, तो आप सब उसकी तैयारी कैसे करें उसके रिगार्डिंग मैंने आपको एक चैनल पर वीडियो जरूर दिया है, उसमें आपको सभी जानकारी दी गई है। लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि उसमें जो चार सब्जेक्ट रहते हैं, प्रत्येक सब्जेक्ट चालीस चालीस क्वेश्चन के रहते हैं, उसमें आपका एक हिंदी का एक सब्जेक्ट रहता है जिसमें अभी चालीस क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आपके हिंदी सब्जेक्ट को कैसे मजबूत करके चलें ताकि आपके लगभग चालीस में से सैंतीस क्वेश्चन बिल्कुल सही तरीके से हल हो सकें। याद रहे कि इसकी हिंदी सिंपल नहीं आती है, जो कि आप सोचें कि बिना पढ़े जाएं और यूपी कांस्टेबल की तरह आप पैंतीस या सैंतीस में से लगभग दो तीन क्वेश्चन गलत हों बाकी सब सही हो जाएं, ऐसा यहाँ नहीं हो सकता। यहाँ की हिंदी यानी कि दरोगा की हिंदी थोड़ी हार्ड लेवल की पूछी जाती है, तो आपको प्रारूप भी पता होना चाहिए किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं या फिर बनते हैं, तो आपको उसी प्रकार तैयारी करनी है ताकि आपका पहली बार में यानी कि डबल स्टार की वैकेंसी में सिलेक्शन हो सके। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपको पता है इसमें तीन हज़ार पद आपको देखने को मिलेंगे और इसका नोटिफिकेशन आपको अप्रैल माह में देखने को मिलेगा, हर हाल में मिलेगा, इसलिए अभी से तैयारी करना शुरू कर दें। हिंदी की बात करेंगे, हिंदी में किस तरह की हिंदी पूछी जाती है और हिंदी की तैयारी कैसे करें। हिंदी के क्वेश्चन आपको चालीस मिलते हैं, तो हिंदी में कोशिश करें सबसे ज़्यादा इसी सब्जेक्ट से आप नंबर खींच सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि हिंदी में आपको किस तरह के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आपके एग्जाम्स में कितने टाइप से हिंदी के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कितनी प्रकार से एग्जामिनर आपको घुमा सकता है। तो आपने देखा होगा कि अभी एक एग्जाम यानी कि जेल वार्डन में एक क्वेश्चन हिंदी में पूछा गया था कि जो साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी में मिलता है, तो वो साहित्य अकादमी पुरस्कार आपका जो हिंदी में है, और उन्होंने दिया था कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष में नहीं दिया गया, यानी किस सन में नहीं दिया गया। ऑप्शन में मतलब एक आपको सन दे दी थी कि इस सन में से छांटिए कि कौन सी वो सन है जिसमें साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं दिए गए। हो सकता है कि अभी जो मेरी वीडियो को आप सब देख रहे हैं, कई कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनको अभी भी ये क्वेश्चन जारी पता नहीं होगा कि साहित्य अकादमी पुरस्कार किस सन में नहीं दिया गया। तो वो आपकी सन है उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं दिया गया। इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है। साहित्य अकादमी पुरस्कार से कई टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। इनमें कई ऐसे कवि हैं जिनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है, तो आपको वो पढ़ के जाने ताकि आपके क्वेश्चन गलत ना हो। रचना के हिसाब से भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। रचना या तो वो पूछेगा कि जैसे कलम का सिपाही, कलम का सिपाही ये रचना है किसकी, तब भी आप ये क्वेश्चन आपके लिए तैयार हो गया, ठीक है। हो सकता है कलम के सिपाही के लिए जिसकी रचना है वो पूछ ले कलम का सिपाही अमृत राय की है, तो इनको इस कलम के सिपाही के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किस सन में मिला, इस प्रकार ही क्वेश्चन पूछ सकता है। हो सकता है कि आपको ये पूछ ले कि साहित्य अकादमी पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला और किस सन में मिला। हो सकता है कि व्यास सम्मान सबसे पहले किसे मिला, किस सन में मिला। हो सकता है कि आपसे ये पूछ ले कि जो आपका साहित्य अकादमी पुरस्कार कितनी भाषाओं के लिए दिया जा सकता है या फिर दिया जाता है, तो ऐसा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकता है। लेकिन याद रहे क्वेश्चन आपके एग्जाम में लगभग 10 से 12 क्वेश्चन ही सिंपल होंगे, बाकी सब हार्ड लेवल के क्वेश्चन रखे जाएंगे। तो आपका प्रारूप या फिर हिंदी की तैयारी आपकी अच्छी होनी चाहिए। अब देखते हैं कि आपको और कितने तरह से क्वेश्चन बना सकता है। अगर आप मेरे चैनल से जुड़े रहेंगे तो आपकी हिंदी इतनी ज़बरदस्त करा देंगे, कोई कह ही नहीं सकता कि आप यूपीएसआई में अड़तीस नंबर ना लाएँ। अब आपसे ये भी पूछ सकता है, बोलियों से क्वेश्चन पूछ सकता है कि अनुसूची आठ में, आपने देखा अनुसूची आठ में बाईस भाषाएं हैं, तो पूछेगा बाईस भाषा में से ऐसी कौन सी भाषा है जिसे बोली के रूप में भी जाना जाता है, तो आपको पता होना चाहिए वो मैथिली आपकी है, जिसे मैथिली को बोली के रूप में भी जाना जाता है। और मैथिली है क्या? सीता का पर्यायवाची है, तो आपको ये भी याद रखना है, मिथिला मैथिली कह सकते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि खड़ी बोली का केंद्र पूछ लेगा आपसे, खड़ी बोली का केंद्र कहाँ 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 ये बोली जाती है, तो केंद्र आपको पता होना चाहिए दिल्ली से मेरठ इसका केंद्र है। लेकिन हो सकता है कि इसका प्रारूप चेंज कर दे, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पूछ ले कि आपको खड़ी बोली कहाँ कहाँ नहीं बोली जाती है या फिर कहाँ कहाँ बोली जाती है, इस प्रकार दे दे और आपको ऑप्शन में दे दे जैसे आगरा, इलाहाबाद, ठीक है, आगरा, इलाहाबाद, मथुरा, और ऑप्शन में उसने रख दिया ये तुम आपका कह सकते हैं आगरा हो गया, इलाहाबाद हो गया, मथुरा हो गया, हापुड़ रख दिया उसने। अब पूछे कि इन ऑप्शंस में से खड़ी बोली कहाँ बोली जाती है, तो अगर आपको ये नहीं पता है कि कहाँ बोली जाती है तो आप ये क्वेश्चन गलत करेंगे, जबकि इसका आंसर होगा हापुड़ में खड़ी बोली बोली जाती है। अब देखिए हो सकता है कि इसमें आपको थोड़ा और घुमा दे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं और यहाँ पर क्वेश्चन बने भी हैं। एग्जाम अगर आप प्रीवियस ईयर के एग्जाम उठा के देख लें तो एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं बने हैं। खड़ी बोली में एक तरह को और क्वेश्चन बन सकता है कि इसकी उपबोली कौन सी है, खड़ी बोली की उपबोली कह सकते हैं या उपनाम इसका कौन सा है, तो आपको देगा वो मधी, माधुरी, मणि, नागभाषा, तीन ऑप्शन आपके ये हो गए और आपको देगा बिजनौरी। अब बताइए भाई साहब कि खड़ी बोली की उपबोली इनमें से चार में से कौन सी है। अगर आपको नहीं पता तब भी आप क्वेश्चन गलत कर जाएंगे, लेकिन इसका क्वेश्चन का आंसर सही होगा बिजनौरी। बिजनौरी और पहाड़, बिजनौरी और पहाड़ ताली, ये दो इसकी उपबोली होती हैं। अब हो सकता है कि आपसे ये भी क्वेश्चन ना पूछे, क्वेश्चन का प्रारूप थोड़ा और हार्ड कर दे, कितना भी हार्ड कर दे, अगर मेरे से आप तैयारी करके जाएंगे तो आपका क्वेश्चन गलत होने वाला है नहीं। क्वेश्चन में डायरेक्ट शब्द भी पूछ ले, जैसे कि आयो शब्द है, जो आयो शब्द किस भाषा से संबंधित है, आयो शब्द, तो आयो शब्द आपका ब्रज भाषा से संबंधित है। इस प्रकार आपको तैयारी करके भी जाना है।
अब ऐसे ना क्वेश्चन पूछे तो आपसे डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि पंजाब में हिंदी का प्रचार प्रसार किसने किया? ऐसे पूछ सकता है कि पंजाब में हिंदी का प्रसार प्रसार किसने किया? ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है तो किसने किया? सिद्धराम फिल्लौरी। इनकी एक जो रचना है यानी उपन्यास है इनका भागवती, तो उसे भी याद रखें आप। यूपी जेल वार्डन में एक क्वेश्चन पूछा हुआ है रचना से। रचना वो ऐसी पूछते हैं जो प्रचलित है, प्रसिद्ध नहीं है, यानी कि आपने कभी सुनी नहीं है, उस प्रकार की रचना पूछी जाती ताकि कम बच्चे इसको अटेम्प्ट कर सकें और वही क्वेश्चन आपके जो होते हैं मेरिट बनाते हैं। भैरव प्रसाद गुप्त की एक रचना पूछी गई थी, ये भैरव प्रसाद गुप्त की ऑप्शन में आपके कई चार कवि दिए थे और पूछी गई थी कि गंगा मैया जो है, अब आप बताइए आप में से कितने ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने ये रचना सुनी है, गंगा मैया किसकी रचना है, भैरव प्रसाद गुप्त की ये रचना पूछी गई थी। इस प्रकार भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। और कितने प्रकार से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं, देखिए आपको पता है कि आपके में जो द्वैत व्यंजन होते हैं, ड़ा और ड़ा, ये द्वैत व्यंजन आपके होते हैं, तो इससे आपको ये भी पूछा जा सकता है कि इनको और भी किस नाम से जानते हैं। तो इनका एक नाम बहुत प्रचलित है, लेकिन आप सबको शायद ना पता हो, इन्हें ताड़नजात व्यंजन भी कहते हैं, ताड़नजात ताड़नजात व्यंजन भी कहते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि द्वैत व्यंजन को और भी किस नाम से जानते हैं, तो ताड़नजात व्यंजन के नाम से जानते हैं। अब आइए और भी क्वेश्चन किस प्रकार से आपके एग्ज़ाम में बनने के प्रबल चांस हैं, क्योंकि एसआई का एग्ज़ाम है तो हिंदी का लेवल थोड़ा बहुत तो अच्छा खासा देखने को मिलेगा। हो सकता है कि पहले पूछे कि जब हिंदी, जैसे कि आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया कि हिंदी का प्रथम प्रथम समाचार पत्र जो था, समाचार पत्र चार भाषाओं में जो जारी होता था, वो पहला समाचार पत्र कौन था और किसने जारी किया, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछे जाते हैं कि द्विवेदी युग का कवि कौन सा नहीं है, या फिर पूछ ले भारतेंदु युग का कौन सा कवि नहीं है, तो ऐसे भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, इनको भी आपको पढ़ के जाना है। अभी मैं आपको एक फॉर्मूला या कह सकते हैं प्रारूप दिखा रहा हूँ कि इस प्रकार से आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। बाकी मैं आपको पूरी तैयारी कराऊंगा, निश्चिंत रहें, फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी तैयारी रहेगी। अब हो सकता है कि आपको क्वेश्चन और भी अलग तरीके से देखने को मिले, जैसे कि कह ले प्रेम की पीर, प्रेम की सॉरी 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 प्रेम की पीर का कवि किसे कहा जाता है, प्रेम की पीर का कवि किसे कहा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए। हो सकता है आपसे ये पूछ ले कि कठिन काव्य का प्रेत किस कवि को कहा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एक भारतीय आत्मा किसे, किस कवि को कहा जाता है, एक भारतीय आत्मा किस कवि को कहा जाता है, तो ये कवियों के उपनाम भी पता होना चाहिए। एक भारतीय आत्मा माखनलाल चतुर्वेदी को कहा जाता है, माखनलाल चतुर्वेदी को कहा जाता है। इनको हिम तरंगिणी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। ये यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा हुआ क्वेश्चन है, याद रखें। कठिन काव्य का कृत केशव प्रसाद को कहते हैं, केशव प्रसाद को कहते हैं। और पी प्रेम की पीर का कवि घनानंद को कहते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इस प्रकार भी आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। और ये उपनाम कम से कम साठ से सत्तर उपनाम हैं जो आपको याद रखना ही चाहिए। इस प्रकार क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन का ऐसा भी प्रारूप हो सकता है कि वो आपसे ये पूछ ले कि तरवर फल नहीं खाते हैं, लाइन दे दे, वो आपको इस प्रकार की दो पंक्ति देगा, तरवर फल नहीं खाते हैं सरवर पिए न पान। ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, एक कवि कौन से कवि की पंक्ति है तरवर फल नहीं खाते हैं सरवर पिए न पान, तो ये रहीम दास की पंक्ति है, आपको याद रखनी है। इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो इस देखा आपने, इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनने के प्रबल चांस है, तो आपको इस प्रकार ही तैयारी करके जानी है और तैयारी आपकी एक अच्छी तरीके से होनी चाहिए ताकि आप पहली बार में ही इस एग्जाम को फोड़ सकें। I hope video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकार की आपकी हिंदी हो जाए तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए। आपको पर डे एक वीडियो हिंदी से रिलेटेड मिलेगा जिसमें आपको एक चैप्टर या फिर आधा चैप्टर तो कंप्लीट कराई जाएगा, लेकिन हिंदी की संपूर्ण तैयारी जरूर करी जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।